प्रिय विद्यार्थी, आज के इस क्लास में आप लोग का स्वागत है और आज हम लोग REDOX SYSTEM पर विचार किया जाएगा। रेडॉक्स को छोटा में reduction oxidation, redox system is a reduction oxidation system. Biological system shows coupling of reduction and oxidation system in order to transferring energy and ensuring reaction to occur. देखिए, बायोलॉजिकल सिस्टम में Reduction एक रिएक्शन, oxidation दूसरा रिएक्शन, ये दो अलग-अलग half reaction है और ये साइमल्टेनियस अकर करता है, यह पता है आपको। जब दो केमिकल्स हैं और Reduction या oxidation की क्रिया हो रही है तो at the same time one is getting reduced and other is getting oxidised. तो एक सिर्फ जब Reduction कहिएगा तो वो half reaction है और oxidation उसी समय साइमल्टेनियसली होगा, वह half reaction वह है। तो इस प्रकार के दो half reaction जिसमें एक oxidation होता है एक Reduction होता है, उन दोनों को मिलाया जाता है, तब वह रिएक्शन कंप्लीट होता है और इसे oxidation Reduction रिएक्शन कहते हैं या REDOX SYSTEM भी इसे कह सकते हैं। एक और ध्यान देने बात की बात है कि जो ऑक्सीडाइज्ड होगा उसके लिए जब एनर्जी या इलेक्ट्रॉन आएगा तभी वह रिड्यूस्ड होगा। अब oxidation Reduction के तीन रास्ते हैं जो हम लोग आगे देखेंगे। ऑक्सीजन का लेना देना क्या कहा जाएगा, हाइड्रोजन का लेना देना क्या कहा जाएगा और इलेक्ट्रॉन का लेना देना क्या कहा जाएगा। ये सभी oxidation Reduction के पर्याय हैं। ये तीनों रास्ते से oxidation Reduction की क्रिया हो सकती है, तीनों में कोई भी। ठीक है। इस दो आधे रिएक्शन को जोड़ना यह एक बड़ा विचित्र तरीका है जो बायोलॉजिकल सिस्टम ने निकाला है, जो oxidation को स्टेप वाइज मैनर में करता है। ऑक्सीडेज, oxidation में माइनस dell G वाले जो एनर्जी हैं रिलीज होते हैं, उनको ट्रैप करके स्टोर करने का भी काम करता है। कैटाबोलिक रिएक्शन से जब कोई एनर्जी निकलती है तो उसे ट्रैप करने का काम करता है एटीपी के रूप में, उसमें भी यह उपयोगी है। कितने तो डायरेक्ट सबस्ट्रेट लेवल पर ही जब यह क्रिया होगी उसी समय एनर्जी को ट्रैप कर लिया जाता है, और कई बार स्टेप वाइज इलेक्ट्रॉन चेन से गुजारते हुए उस वो डेल माइनस जी वाली एनर्जी निकलते जाती है और वो आगे बढ़ते जाता है और वह एनर्जी का इस्तेमाल करके एटीपी बनाया जाता है, या ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन में और फोटोफास्फोरिलेशन में, जिसमें एटीपी लाइट से या oxidation से बनता है, कैटाबॉलिक रिएक्शन में ग्लूकोज के रेस्पायरेशन की प्रक्रिया में, उन दोनों जगह, इन दोनों जगह उन एनर्जी के ग्रेजुअल डाउन हीलिंग भी कह सकते हैं अलोंग the redox potential और मूविंग टुवर्ड्स the electropositivity. तो इस प्रकार से हम लोग आगे चल के इसे और देखेंगे बड़ा करके। लेकिन हाँ, यह बात स्पष्ट है कि दो half reaction जोड़ा गया ताकि जो दोनों रिएक्शन हैं वो हो सकें एनर्जेटिक, बायो एनर्जेटिक कंसिडरेशन के हिसाब से, और जो एडिशनल एनर्जी है उसका उपयोग भी किया जा सके। तो यह कार्य सबस्ट्रेट लेवल पे भी होगा, विभिन्न केमिकल्स के बीच में भी ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी, और एक लार्ज स्केल पे जो दो बिग सिस्टम है, बिगेस्ट सिस्टम है, वो क्या-क्या है? तो ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से गुजरता हुआ रिपीटेड Reduction,oxidation की क्रिया होती रहती है, हर स्टेप में energy release minus del G वाला रिलीज होते रहता है, और वह जब एक सर्टेन लेवल सात दशमलव तीन किलो कैलोरी से ज़्यादा रिलीज हो जाता है तो उसको यूज करके एटीपी बनता है और एटीपी के तीसरे बॉन्ड में वह एनर्जी जाके जमा होता है, स्टोर्ड फॉर्म में रहता है थर्ड बॉन्ड में एटीपी के। तो कहने का मतलब कैटाबोलिक रिएक्शन हुआ तो उसको स्टोर करने का भी काम यह किया है। और जितना भी प्रोसेसेज होते हैं बायोलॉजिकल सिस्टम में, उसमें ढेर सारे प्रोसेस इसी प्रकार से REDOX SYSTEM के द्वारा उपलब्ध कराए गए एनर्जी से होता है, या कैटाबोलिक रिएक्शन के ब्रेकडाउन से जो एनर्जी निकलता है उस एनर्जी के उपयोग को करके किया जाता है। और स्टोर के बाद जब उनका इस्तेमाल होना शुरू हो जाएगा एनाबॉलिक क्रिया में, तो फिर यही oxidation Reduction आना शुरू हो जाएगा। तो हम लोग इसको डिटेल में अभी आगे देखेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं बता दिया दो महत्वपूर्ण बात। एक तो एनर्जेटिक कंसिडरेशन पर ध्यान रखिए, दूसरा कैटाबॉलिक का एनर्जी जो रिलीज होगा उसे स्टोर करने का व्यवस्था एटीपी में, और एटीपी में स्टोर एनर्जी से फिर उन्हीं प्रकार की क्रियाओं के द्वारा उस एनर्जी का ट्रांसफ़र हो जाना किसी दूसरे रिएक्शन में एटीपी के कंजम्पशन से जो कार्य होते हों। तो एनाबॉलिक में एनर्जी उपलब्ध कराना और कैटाबॉलिज्म में, कैटाबॉलिक रिएक्शन में उस एनर्जी को ट्रैप कर लेना, और ये बायो एनर्जेटिक कंसिडरेशन से ही चलता है। ठीक है। फोटोसिंथेसिस, देखिए लिखा भी है तीसरे पॉइंट में, biological energy is frequently stored and released by means of redox reactions. Photosynthesis involves the reduction of carbon dioxide into sugar and the oxidation of water into molecular oxygen. देखिए फोटोसिंथेसिस की वही क्रिया है जिसमें आप कहते हैं सी ओ टू जोड़ H two O equal to C six H twelve O six और प्लस ओ टू और प्लस एनर्जी। ठीक है, तो ये जो कार्य आप कहते हैं फोटोसिंथेसिस का कि six C O two plus six H two O equal to C six H twelve O six plus O two, जो ये बात आप कहते हैं, इसी में देखिए दोनों क्रियाएँ है, उसको गौर करिए। पहली बात तो ये है कि इसमें रिड्यूस क्या होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिड्यूस होता है, इसीलिए आप सी ओ टू एसिमिलेशन भी इन साइकिल्स को जाना जाता है। फोटोसिंथेसिस के दौरान केल्विन साइकिल जो चलता है उसको सी ओ टू एसिमिलेशन कहते हैं ना, तो एक्चुअली सी ओ टू का Reduction होता है, और जो ऑक्सीजन निकलता है यह क्या कार्य है, oxidation का काम है।
अच्छा, NADPH बनता है, वह भी रिड्यूस्ड एनर्जी है, तो ठीक है। अभी हम लोग समरीली छोटा में जब रिएक्शन को देख के बोलिएगा तो आपको ये कहना पड़ेगा कि कार्बन डाइऑक्साइड का Reduction हुआ शुगर में और oxidation ऑफ वाटर हुआ मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन में, क्योंकि H plus यहाँ से भागता हुआ जाके NADPH2 बनाता है, ठीक है ना, तो ऑक्सीजन अलग हो गया। तो ये ऑक्सीजन, ये oxidation की क्रिया है, ऑक्सीजन का बनना। अच्छा, तो एक ही क्रिया में दोनों देखा आपने। The reverse reaction respiration oxidizes sugar, अब ये शुगर को ऑक्सीडाइज करेगा and produces carbon dioxide and water, तो यह रिवर्स रिएक्शन होता है। रेस्पायरेशन फोटोसिंथेसिस का रिवर्स माना जाता है। Indeed they are biggest redox system in REDOX SYSTEM and efficiently works across the biological system. Respiration तो सभी में होगा, ऑटोट्रॉफ हेटेरोट्रॉफ सब में, अब फोटोसिंथेसिस ऑटोट्रॉफ में होगा। तो ये जो है ये दो क्रियाएँ रेस्पायरेशन वाला और फोटोसिंथेसिस वाला, जो REDOX रिएक्शन का यह झुंड गुच्छा है, बिगेस्ट है। Use of NADP and NAD, NAD और NADP और FAD और FMN are component of electron transport chain as well as Hill reaction, all are REDOX SYSTEM. इनके अलावा यह NAD, NADP, FAD, FMN से इन सब में H2 लगा दीजिए, NADPH2, FADH2 और FMNH2 और FADH2, NADH2, NADPH2 और FMNH2। तो ये सब रिड्यूस्ड, ये ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म में लिखे हुए हैं यहाँ, और ये आगे चल के रिड्यूस्ड फॉर्म में आ जाएँगे। और इस प्रकार से ये सभी जो है हिल रिएक्शन में अथवा, अ, रेस्पायरेशन में REDOX SYSTEM का निर्माण करते हैं। Even the copper and iron containing molecules are all redox expression.
Expression of REDOX SYSTEM. तो कॉपर जो है क्यूप्रस और क्यूप्रिक, आयरन जो है फेरस और ferric, F E two plus और थ्री प्लस, तो थ्री प्लस ऑक्सीडाइज्ड और टू प्लस जब हो जाएगा तो रिड्यूस्ड हो जाएगा। इसी तरह कॉपर में भी दो स्टेज क्यूप्रस और क्यूप्रिक होता है, एक ऑक्सीडाइज्ड और एक रिड्यूस्ड, और फेरस और फेरिक भी होता है, एक ऑक्सीडाइज्ड एक रिड्यूस्ड। तो इस प्रकार से अनेक एंजाइम जैसे cytochrome oxidase में आयरन लगा रहता है, जानते ही हैं। तो इस प्रकार से एंजाइम में ये जो कॉपर और आयरन के मेटल हैं जो दो स्टेट में रहते हैं, एक ऑक्सीडाइज्ड और एक रिड्यूस्ड रेट में, तो ये भी उन एंजाइम्स के अंदर बैठे हुए उसी REDOX SYSTEM को इंडिकेट कर रहे हैं और ये सब भी अपने आप में एक एक REDOX SYSTEM का निर्माण करते हैं जिस जगह होते हैं वहाँ पर। कॉपर और आयरन कंटेनिंग, ठीक है ना, ये सब अपना अपना REDOX SYSTEM बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम लोग यह जानने का प्रयास कर रहे हैं कि oxidation और Reduction का मतलब क्या है। ऑक्सीड किसी में ऐड कर दिया आपने ऑक्सीजन तो उसका oxidation हो गया। Oxidation यदि आपने निकाल, ऑक्सीजन आपने निकाल लिया, removing oxygen, this is reduction. अब देखिए हाइड्रोजन के टर्म में बात करिए, removing hydrogen is oxidation. Hydrogen की कुछ आप कर नहीं रहे हैं, कुछ ऑक्सीजन ऑक्सीजन मत दीजिए, खाली हाइड्रोजन उसका छीन लीजिए तो वह ऑक्सीडाइज्ड हो गया, यह oxidation की प्रक्रिया है। और यदि उसमें हाइड्रोजन जोड़ दिया आपने तो वह Reduction का कार्य हो गया, वह Reduction की प्रक्रिया है। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडाइज्ड हो गया, और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन रिड्यूस्ड हो गया। रिलीज इन एनर्जी, एनर्जी जो रिलीज कर दिया माने कम एनर्जी लेवल पे आ गया और अपना एनर्जी रिलीज किया, तो ये oxidation है। और एनर्जी जो रिलीज हुआ उसे स्टोर जो करा, यह Reduction है। और एक्सरगोनिक oxidation होगा और इंडरगोनिक Reduction होगा। ये इतने पैरामीटर्स पे आपने पांच पैरामीटर पे oxidation और Reduction को दे, दे, देखा। रिएक्शन में इन पांचों में कोई भी हो रहा है तो वह oxidation Reduction के क्राइटेरिया में आ जाएगा। तो इन पांचों क्राइटेरिया, oxidation का मतलब खाली यह नहीं है कि ऑक्सीजन दिया गया तो oxidation हुआ, ऑक्सीजन यदि निकाल लिया गया तो Reduction हो गया। तो oxygen, hydrogen, electron, energy and exergonic और endergonic, these are the processes, all are indicative of oxidation Reduction in itself. इन चार पांचों पर आप oxidation Reduction को डिफाइन कर सकते हैं।
बायोलॉजिकल REDOX SYSTEM में अभी जैसा कि NAD की भी बात हमने किया था, तो NAD plus can undergo the reverse process, NADH अथवा NAD plus. Inter conversion plays great role. अब देखिए यहाँ पे साइट्रिक एसिड साइकिल है, तो उसमें साइट्रिक एसिड साइकिल में क्या होता है, तो ब्रेकडाउन होता है। अब एसिटाइल कोएंजाइम का ही सही ग्लूकोज से ग्लाइकोलाइसिस चलता हुआ एसिटाइल कोएंजाइम का वहाँ पर ब्रेकडाउन होता है, C O two H two O वगैरह का निर्माण होगा अंततोगत्वा। पर यह चूँकि कैटाबॉलिक प्रोसेस है इसलिए यहाँ एनर्जी रिलीज होता है और उस रिलीज्ड एनर्जी को NAD plus ले लेता है। तो NAD plus लेके क्या होगा, NADH हो जाएगा। तो देखिए हाइड्रोजन दे दिया तो यह रिड्यूस हो गया, ठीक है। और ये एनर्जी कहाँ से आया, साइट्रिक एसिड साइकिल में विखंडन से आया। तो साइट्रिक एसिड साइकिल का वह सबस्ट्रेट जिसके विखंडन से यह एनर्जी टू एच प्लस वहाँ से, वहाँ से एनर्जी निकला है, चाहे हाइड्रोजन के फॉर्म में ही सही, माने जिस फॉर्म में भी निकले, पाँच पैरामीटर ऊपर में दिए हैं पिछले वाले स्लाइड में, तो वह ऑक्सीडाइज्ड हो गया। तो देखिए oxidation Reduction दोनों हुआ। अब देखिए इसी NADH को, NADH में एनर्जी है और ADP में एनर्जी नहीं है, तो NADH अपना फिर ADP से रिएक्ट करके NADP, NAD plus में वापस आ गया, इसका हाइड्रोजन निकल गया। और इस प्रक्रिया में जो एनर्जी लिबरेट हुआ उस एनर्जी को ADP ने कैप्चर कर लिया और कैप्चर करके ATP का निर्माण कर दिया। तो इस प्रकार से यह क्रिया हम देख रहे हैं कि एक सिस्टम में स्टेप वाइज चरणबद्ध तरीके से एनर्जी का लेन देन होता है, oxidation और Reduction साथ साथ होते चला जाता है। और ऊपर में इसी चीज़ को फार्मूला से दिया गया है, और ये आप लोग केमिस्ट्री वालों के लिए छोड़ दीजिए, आप ये नीचे वाला जानिए। NADH, NAD plus, NAD plus NADH, कौन रिड्यूस्ड कौन ऑक्सीडाइज? NAD, NAD plus जो है वो ऑक्सीडाइज्ड है और NADH reduced form है, और नीचे में उसका प्रक्रिया दिया है, it is enough. तो यह अपने आप में NAD NADH redox system कहा जाएगा। अपने आप में एक REDOX SYSTEM है। REDOX SYSTEM एक नहीं होता है, जैसे एमिनो एसिड प्रोटीन में एक नहीं होता, अनेक एमिनो एसिड हैं। तो उसी तरह से यहाँ पर भी REDOX SYSTEM कोई एक नहीं होता है, अनेक प्रकार के ये रिएक्शन है जो कि रेडॉक्स होंगे। आपको ऊपर में के स्लाइड में बताया कि NAD का है, NADP का है, FMN का है, FAD का है। तो ये सब जो हैं वो REDOX SYSTEM अपना अलग-अलग बनाए हुए हैं और सब इसी तरह से गतिविधि करेंगे। और ये रिएक्शन है, इससे हम लोग कुछ लेना देना है नहीं। अब देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा इंटीग्रेटेड REDOX SYSTEM है, कैसा REDOX SYSTEM है? इंटीग्रेटेड REDOX SYSTEM है। ये आपको इस स्थान पर है। यह लाइट रिएक्शन है और देखिए इसमें चार इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है by the process of repeated oxidation reduction. और देखिए इधर किनारे में फेरोडॉक्सिन के बाद क्या बन रहा है, NADPH plus H plus का निर्माण हो रहा है। तो एक इसमें छोटा Reduction,oxidation हुआ NADP plus से NADPH plus, ठीक है। और इसके अलावा इन हर स्टेप पे एक एक स्टेप आगे बढ़ते हैं तो उसमें एक ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है, दूसरा रिड्यूस्ड हो रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है। फिर उसका अगले स्टेप में जो रिड्यूस था वो ऑक्सीडाइज हो गया, नए वाले को रिड्यूस किया, और इस प्रकार से डाउन हीलिंग चलते जाती है। तो ये एक नॉन साइक्लिक फोटो PHASPHORYLATION है, जिसको कि फोटो PHASPHORYLATION भी कहते हैं, क्योंकि लाइट की उपस्थिति में हो रहा है। और यह एक बिग इंटीग्रेटेड REDOX SYSTEM का निर्माण करता है, जिसमें अनेक REDOX SYSTEM छोटे-छोटे होते हैं। और देखिए एडीपी से एटीपी का निर्माण हो रहा है। जो एनर्जी रिलीज होता है वो PHASPHORYLATION में काम आता है। Cellular redox system, oxidation reduction reaction exist in all cells and are critical for cell homeostasis and signaling, including energy metabolism, gene expression, cell cycle regulation. इन सब में इनका इस्तेमाल होता है। The intracellular redox states determined by pyridine nucleotide redox system and thiol disulfide redox system. तो देखिए दो REDOX SYSTEM का यहाँ फिर नाम आ गया उससे अलग। The pyridine nucleotide redox system comprises reduced and oxidized nicotianamide adenine dinucleotide and reduced and oxidized nicotianamide adenine dinucleotide phosphate.
NADH या NAD plus are the most important cofactor involved in energy metabolism, receiving electrons during the oxidation of various nutrients and then oxidized by a mitochondrial respiration. In addition, this redox couple also function as in circadian rhythm and apoptosis. Apoptosis. अब यहाँ पर देखिए, फिर यहाँ पर एनर्जी का मूवमेंट होता है, ग्लूकोज से लेके आगे बढ़ रहे हैं और इन हर स्टेप पे oxidation Reduction की क्रियाएं चलती हैं, वो समरी रूप में आपको यहाँ रखा गया है। In contrast, NADPH provides the reducing equivalent for biosynthetic reactions of anabolic pathway and antioxidant defense against the oxidative stress, and is also responsible for generating free radical such as superoxide and nitric oxide. The thiol या disulfide REDOX SYSTEM comprises the glutathione REDOX SYSTEM and the thioredoxin REDOX SYSTEM. Both reduced glutathione and thioredoxins are regenerated by reductase that consume NADPH. Simplified scheme for intracellular REDOX SYSTEM, NADH produced during glycolysis and the tricarboxylic acid cycle is consumed by the electron transfer chain. NADPH generated by the catalysis of glucose 6-phosphate dehydrogenase is utilized to reduce oxidized glutathione or oxidized thioredoxin by thioredoxin reductase. अब देखिए इस स्थान पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन दिया गया है, पर किसका है? ये रेस्पायरेशन का है, रेस्पायरेशन से संबंधित है, sorry. Mitochondrial matrix, intermitochondrial membrane, और इसमें देखिए NADH से NAD plus और H plus का निर्माण हो रहा है, FADH2 से FAD का निर्माण हो रहा है। तो इस प्रकार से कहने का तात्पर्य है कि अंत में ये इलेक्ट्रॉन जाएगा और ऑक्सीजन से और हाइड्रोजन से मिलके H2O का निर्माण करता है। ये ऑक्सीजन तक डाउन हीलिंग होती है जो सबसे अधिक इलेक्ट्रोपोजिटिव होता है। प्रोटॉन कहीं भी मूव कर जाएगा, कोई बैरियर नहीं है, और इलेक्ट्रॉन को मूव करने के लिए रिपीटेड oxidation Reduction की प्रक्रिया इन्वॉल्व होती है।
तो रेस्पायरेशन दूसरा सबसे बड़ा big redox system, integrated redox system है। Any redox reaction can be divided into two partial reaction, each associated with the characteristics of the standard redox potential. By conversion, convention, the oxidized form of electron acceptor is written on the left. The overall oxidation of NADH by respiratory chain can be written, कैसे लिखेंगे? NAD plus plus H plus plus E minus electron, तो इससे क्या बनेगा? NADH plus minus point three two volt का एनर्जी। ये एक्सरगोनिक है, मतलब एक्सोथर्मिक है। देखिए डेल जी इसका माइनस है, इस वजह से ये अपने से होने वाला भी रिएक्शन है, स्पॉन्टेनियस जिसे कहते हैं, और डेल जी इसका निगेटिव है। दूसरा है half O two plus two H plus plus two E minus equal to H two O, तो यहाँ पे प्लस पॉइंट एट टू इसका एनर्जी है। ये वोल्ट के तौर पे जो दिया जा रहा है यह रेडॉक्स पोटेंशियल में जो स्थान होता है अपने इंट्रिंसिक वैल्यू कारण उस पे उसके आधार पर दिया जा रहा है। और रेडॉक्स पोटेंशियल क्या है, तो इसके लिए अलग-अलग कंपाउंड की क्या-क्या रेडॉक्स पोटेंशियल है, यह बात हिल रिएक्शन पर दिया गया है। जहां वह तस्वीर बना होगा वहां एक नज़र डाल लेंगे। और जब इसी को रिवर्स कराया जाएगा, मतलब ये दोनों मिला के देखा जाएगा, तो इस प्रकार से the difference in standard redox potential at pH seven E zero of the two partial reaction is one point one four volt. तो ये मतलब एक तरह का एनर्जी कंसिडरेशन है और थोड़ा इसको केमिकल फॉर्म में लेके हम लोग आगे यहाँ बढ़े हैं। और सोलह पॉइंट वन, सोलह कुछ नहीं है, वन टू थ्री ही है। For a redox reaction the standard free energy change is related to standard free energy change at pH seven by equation del G zero Is equal to NFE0, where N is the number of electrons transferred and F is the Faraday, a factor converting volt into joules. Using this relationship, the standard free energy change, that is del G, for the overall transfer of two electron from NADH to half O2 by the respiratory chain is minus 2 into 96.5 into 1.14 बराबर माइनस दो सौ बीस kilo joules per mole. This may be compared with del G 0 for ATP synthesis, which is plus 30 kilojoules per mole. It is clear that the free energy available from NADH oxidation is sufficient, sufficient to synthesize a number of molecule of ATP under standard condition. तीन मॉलिक्यूल ATP का सिंथेसाइज होता है NADH से, तीन मॉलिक्यूल ATP का। जब ये इलेक्ट्रॉन चेन से होके गुजरता है तब। अब देखिए इन कुछ रिएक्शंस हैं उसको टुकड़ों में तोड़ दिया गया है और टुकड़ों में तोड़ के उसको रेड्यूस्ड फॉर्म और ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म उन दोनों को दिखाया गया है और उसके बाद उसका वी कितने वोल्ट का उसका एनर्जी है वह भी शो किया गया है। तो पायरुवेट और acetate plus CO two, acetate plus CO two oxidised हो गया और पायरुवेट का निर्माण हुआ, पायरुवेट मतलब रिड्यूस्ड हुआ। अल्फा ऑक्सी ग्लूटारेट से सक्सीनेट प्लस सी ओ टू, सब में N A D H plus H plus, N A D plus, तो जिधर एच, एच प्लस है एन ए डी एच के साथ तो ये क्या हो गया, ये रिड्यूस्ड हो गया, और एन ए डी प्लस है या ऑक्सीडाइज्ड है। तो देखिए लगभग लगभग इसमें अधिकतर का निगेटिव dell G है और ये दो केस तीन केस जो दिख रहा है हमें साइटोक्रोम वाले जगह पे, उसमें बहुत स्मॉल अमाउंट का, अब वो भी कह रहा है कि जीरो से इतना आ, है, तीन वो और तीन उसके ठीक नीचे वाला, और बाकी सब में निगेटिव है। तो ये दो फॉर्म में तोड़ के ऑक्सीडाइज रिड्यूस समझ लें, और ये प्रत्येक जो है एक REDOX SYSTEM का निर्माण करता है।
तो ठीक है, इस दो half reaction को या एक रिएक्शन को रिड्यूस्ड और ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म में तोड़ के दिखाने के साथ ये REDOX SYSTEM का ये पार्ट ख़त्म हुआ। आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, इसलिए आप सभी को धन्यवाद। आप लाइक करिए और शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।